नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इन्विश्म में दोस्तों आईसे ये लॉंबार्ट ने अपने कौटर टू के नतीजे डिकले कर दिये तो आज हम रिजल्स का फुल एनालिसिस करेंगे सबसे पहले देखेंगे कंपणी के रिजल्स कैसे हैं सेकंड कंपणी का शेरोलिंक बैटर और कंपणी के दूसरे फंडामेंटल्स कैसे हैं थर्ड वैल्यूएशन चेक करेंगे क्या ओवर प्राइस है फिर अंडर प्राइस है और लाश में लोग डिस्कुस करने वाले क्या हमें इसमें न्यू बाइंग करनी चाहिए या फिर अगर आपके पास ओलडी यह शेर है तो आपको क्या करना चाहिए क्या होल्ड करना चाहिए फिर आपको सेल करके निकल जाना चाहिए तो आप शुरुवत से लेकर अन तक इस वीडियो पे बने रहना इस पर का जो टोटल लिंगम पर है कंपनी का वर ओर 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 चार अजर पांसो करोर उपर आए और लाज टी यह रों तीन अजर आजसो करोर के आसपर सब्सक्राइब तो यह रोन यह अठारा प्रतिशत का हमें इसमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है वहीं कौटर ऑं कौटर अगर आप देखो के तो यह साड़े तीन सो करोड का था नेट परफिट जून दो अजर बाइस के अंदर और यह उससे बढ़के पांसो नपे करोड का हो गया है तो कौटर ऑं कौटर और यहर और यहर भी जो है कंपनी के काफी शांदार रिजल्स देखने को मिल रहा है इस पर का टोटल इंकम है और यह नेट परफिट है वह भी कंपनी का अच्छे कासी तरीके से इंक्रीस हुआ है और रिजल्स जो है कंपनी के फेवर में हमें यह पे देखने को मिल रहा है अभी अगर शेरोलिंग पैटरन की बात करें तो यहां पर जो है 48 परसंटेज का होल्ड इस शेर में डिक्रीस का रहते हैं तो पेले यह 28 प्रतिशती थी अभी यह 25 प्रतिशत के आसफास के हो गई तो गया थाष कर नपकिन सेंदर अगर आप 10 सालों का सेल्स लास्टोरल यहां पे अर यहां पर प्रोनेट उफिट हो रहा है और यहांपर इंक्रीस अखते हुए ह हमने देखने को मिल रहा है सिरफ मार्स 2021 अगर हम 22 की बात करें तो वहां पर net profit जो है company का decrease हुआ था लेकिन अगर आप trailing 12 months का net profit देखोगे मतलब कि यह expect किया जा रहा है कि मार्स 2023 तक जो है company capital employment देखो के तो 19 प्रतीशत का है और return on equity जो है 15 प्रतीशत का है तो average हम बोल सकते कि return on capital employment है और return on equity है और valuation देखे तो दोस्तों इसका 39 का PE ratio है और जो book value है वो 193 का है तो दोस्तों valuation में अगर मैं आपको अगर compare करना हो कि यह overvalued है या फिर undervalued है या फिर fairly valued है तो वो कैसे चेक करेंगे तो पहले तो होता है कि PEER companies देख लेते हैं लेकिन PEER companies आने में मोशली कहा है जो यहां पर PEER companies है वो life insurance है लेकिन यहां पर यह जो company का है वो general insurance है तो उसे सबसे में इसका जो है न दोस्तों median price to earning ratio देखना पड़ेगा कि median price to earning ratio कितना है तो अगर आप last एक साल का median price to earning मलब average price to earning ratio देखो तो 47.7 का है लेकिन अभी का जो price to earning ratio है वो 39.6 का है मतलब कि यह अपने average price to earning ratio के नीचे trade करा है मतलब कि अभी यह जो है कहीं न कहीं काफी जो share price जो है अगर अपने हाय से है 1548 का हाय था वहां से जो है around 25% जो है अभी गिर चुका है तो अगर आप में long term के लिए invest करना हो तो इस share के के बताऊंगा दोस्तों अभी मैंने यहां पर इसका weekly charge open कर दिया और इसका जो high था around 1670 रुपय के आसपस का था और यहां पर अगर आप देखो के तो लगा का जो है weekly pattern पर यह जो है lower highs और lower low लगा जा रहा है तो यहां पर अगर आप देखो के तो यह लेवर लोवर है अगे trend हमें देखने को मिल रहा है on the weekly basis और दोस्तों अगर मैं daily basis की बात करूँ तो daily basis पे कौन सी levels पे हम लोग entry कर सकते तो दोस्तों वह भी discuss कर लेते हैं तो यहां पे दोस्तों इसका जो 200 days का moving average यहां पे निकल के आ रहा है अगर आप यह green line देखोगे तो 1261 का निकल के आ रहा है और 50 days का moving average आ रहा है तो जब तक दोस्तों यह अपने 200 days moving average को cross नहीं कर लेता उपर के साइड तब तक दोस्तों हम लोग इसमें new entry नहीं करने वाले यह for sure जब तक कि यह 200 days moving average को cross करेगा तब भी हम जो है new entry लेंगे और जब यह इसको cross करेगा तो इसका जो पहला target है वो निकल के आ रहा है अरूं 1368 रुपए का और दूसरा जो target निकल के रहा है दोस्तों वो आरूं 1411 का तो यह जो है यह दो target जो है on the immediate basis पे हमें देखने को मिल सकते हैं unless and until यह जो है अपने 200 days moving average को cross नहीं कर लेता और अगर आपके बास already share के अंदर holding है तो दोस्तों यहाँ पे एक immediate support है अरूं 1100 के लेवल के आसपास immediate support है तो दोस्तों अगर यह यहाँ पे इस support को जब तक break नहीं कर लेता तब तक जो है आप अपनी holding है जो है इस company earning अंदर बना है रख सकते हैं अगर जिस दिन आप इसने अपने support को break कर दिया उस दिन जो है आप इसमें exit करने का सो सकते हो इस टॉप loss लेकर विकॉस दोस्तों इसमें फिर क्याना कि हमें और roundward trend जो है हमें देखने को मिल सकते हैं और अगर आपने 3-4 साल या 5 साल के लिए share को अंदर रख रख मलब कुस नजरीय से आपने जो है purchase किया हुआ है तो फिर आप उसमें जो है again hold की position बना सकते हैं वह फिर आपका decision रहेगा कि आपको उसमें hold करना है या नहीं फाकी new entry के लिए इसको 200 days का moving average को cross करना ही पड़ेगा तब भी जो है new entry हम इसके अंदर कर सकते तो आशा करते हूं दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद होगा इकड़ी यह वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को like करना और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं है तो subscribe जरूर करना और आपके कोई भी suggestions और queries हो वह आप मुझे comment box में जरूर बताना धन्यवाद